इस चीज का उपयोग जिस घर में होता है, उस पर मा लक्ष्मी की कृपा अवश्य ही होती है, इसके बहुत प्रियोग हैं, कुछ प्रियोग आज आपको बताने जा रही हूँ, आपको जिग्यासा हो रही होगी कि कौन सी ऐसी चीज है जो हमारे घर में पैसा ला सकती है, हमार सारे कश्ट कम कर सकती है, नश्ट कर सकती है, तो ऐसी चीज आज आपके लिए लेकर आई हूँ, हाई एवरिवन, माइ नेम इस डॉक्टर उमाशिरी, मेरे चैनल में आपका बहुत-बहुत स्वागत है, आशा करती हूँ, सुखी होंगे, सब संपन होंगे, और लाइफ को इंजॉय कर रहे होंगे, भगवान ऐसे ही आपका दामन खुशियों से हमेशा भरा रखे, मेरा आशिरवात हमेशा आपके साथ है, जो मेरे व्यूवर्स हैं, सब्सक्राइबर हैं, सदा खुश हाल रहें, जहां भी रहें, मैं उनको पनपने का आशिरवात देती हूँ, वो इसका परिश्रम सफलता, उनके सफलता के साथ उनके साथ रहे, और उनको बहुत पैसा उनके पास आए, तो आईए आज का वीडियो शुरू करते हैं, मैं हूँ आपकी डॉक्टर उमा शरी मेरे चनल में आपका बहुत-बहुत स्वागत है, आईए आज का वीडियो और आपने देखा ही होगा कि खुशाली कैसे उनके घर पे दस्तक देती है, तो आप भी इसका प्रियोग करें, और इसका प्रियोग कैसे करना है, आज आपको बताने जा रही हूँ, लेकिन उससे पहले निवेदन है, चैनल को सब्सक्राइब करिए, बैल बटन दबाईए और आल पर क्रिक करिए, जिससे ऐसी बहतरी जानकारी आपको मिसना हो और आपको फाइदा पहुचाए, तो आईए आज का वीडियो शुरू करते हैं, यह तो इस दाल चीनी का अंगिनत फाइदा है, लेकिन यह प्रोटेक्शन के रूप में बहुत ज़्यादा काम करती है, आप एक रुमाल के अंदर इसी कलर का रुमाल होना चाहिए, यह यालो कलर का भी रुमाल ले सकते हैं, उसमें हल्दी पाउडर और सिनमन पाउडर, इन दोनों को बांग के रख लीजिए पर्स में, आपके पर्स में कभी पैसे की कमी नहीं रहेगी, यह प्रोटेक्शन का आपने तिजोरी में रख दीजिए, कुछी दिनों में आप देखेंगे आपके पास बहुत सारा पैसा आने लग गया है, प्यार को आकरशित करने के लिए भी इसका प्रियोग किया जाता है, दाल चीनी के पाउडर से जिसको आप प्यार करते हैं, उस व्यक्ति का नाम तो व्यक्ति आपके पास बिना रुकावट दोड़ा दोड़ा आएगा, ये नेगेटिव एनरजी से प्रोटेक्शन भी देती है, सौल्ट के साथ अगर इसको आप गिलास में पानी के साथ रखते हो, मतलब पानी में घोल के रखते हो, सौल्ट भी घोल के रखते हो, तो य आपकी सुरक्षा करती है, प्रोटेक्शन करती है, अगर आप दीपक रोजना जलाते हैं, तो उस दीपक में दाल चीनी का पाउडर डालना चालू कर दीजिए, आपकी प्रोग्रेस दिन दुनी रात चोगनी हो जाएगी, इस से इच्छा पूर्ती भी होती है, जिस दीपक में आप इसको बर्न कर रहे हैं, उसके समक्ष अपनी विश बोलें, विश खुशाली के लिए होनी चाहिए, नेगेटिव विश मत बोलना, अपनी खुशाली की कामना करना कोई गुना नहीं है, तो अपनी खुशाली की कामना करते हुए अपनी विश बोलिए, तो आपकी नौकरी लग जाए तो इसको मंदीर में चड़ा दें तो आपकी बहुत ज्यादा तरक्की होती ही रहेगी तो आज के मैंने उपयोग इतने जानदा अंगीनत आपको बताए अगर आपको पसंद आए मेरा आइडिया मेरे सजेशन मेरी वीडियो तो लाइक जरूर किया आपके लाइक से मुझे मोटिवेशन मिलता है और तसल्ली भी होती है कि आप मेरे वीडियो निरंतर देखते रहते हैं इसके अलावा शेयर जरूर किया कीजिए ऐसी जानकरी सबसे शेयर करने चाहिए क्योंकि सबकी भलाई सोचना अच्छी बात होती है तो सबकी भलाई सोचिए और इस वीडियो को शेयर करिए ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ जिससे उनका आशिरवाद और दुआ आपको भी मिले और मुझे भी मिले मेरे यूट्यूब पर 4000 से भी ज़्यादा वीडियो है जीने देखने के लिए टाइप करिए डॉक्टर उमाश्री मेरे वीडियो आपके सामने आजाएंगे जो आपको एंटर्टेन करने के साथ साथ तरह तरह से लाब पहुँचाएंगे तो आज का मैं वीडियो समाप करती हूँ प्यारे मित्रों बहुत बहुत धन्यवाद